अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन इजराइल पहुंचे, जहां उन्होंने की 7 अक्टूबर को हमास के आतंकवादी हमलों हमलों के बाद से यह इजराइल की मेरी चौथी यात्रा है। पिछली यात्रा में मैंने हमास की रिहाई की सुविधा के लिए मानवीय रुकावटों की संभावना, बंधकों, मानवीय सहायता में वृद्धि और फिलिस्तीनी नागरिकों की सुरक्षा पर चर्चा की थी। ब्लिंकन ने कहा, ऐसे कई मुद्दे थे जिन पर काम करने की जरूरत है। संयुक्त राज्य अमेरिका आज इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रतिबद्ध है। गाजा में मानवीय विराम जिसे लागू करने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका ने इजराइल, कतर और मिस्र के साथ मिलकर काम किया है। यह सातवां दिन है जब बंधकों को मुक्त कर दिया गया है और वे अपने परिवारों के पास घर लौट रहे हैं। हमारा तत्काल ध्यान अपने साझेदारों के साथ मिलकर विराम को बढ़ाने पर है ताकि हम और अधिक बंधकों को बाहर निकालना जारी रख सके। साथ ही हमें गाजा में फिलिस्तीनी नागरिकों को मानवीय सहायता बढ़ाना जारी रख रहे हैं।